बागिश्वर जिले में कोरोना के मामलू में लगातार कमी आ रही है जिससे प्रशासन ने रहत की सांस ली है मंगलवार को कोरोना के तीन केस सामने आये हैं जिले के मुखिच के साधिकारी डॉक्टर बीडी जोसी ने बताया कि कोरोना वाइरस से जांच के लिए 465 सेंपल भेजे गए थे उन्होंने बताया कि आप तक 98,000 से अधिक सेंपल जांच के लिए भेजे जा चुके हैं बागिश्वर जिले में वर्तमान में 26 एक्टिव केस हैं जिन में से 5 का उपचार कोविट केर सेंटर बागिश्वर में किया जा रहा है 21 संक्रमित को घर में ही आईसोलेट किया गया है इधर जिलाधिकारी विनीद कुमार ने लोगों से ढिलाई न बरत्तिवे गाइडलाइन का पालन करने तथा आवश्चा ग्रूप से टीका करन करने की अपील की है यहां बता दें कि बीटे 10 दिनों में बागिश्वर जिले में मातर 10 के सामने आये है CCN न्यूस के लिए सुरेश पांडे की रिपोर्ट